हेली शाग को किया गया कांस में इगनौर बॉलिवुड पर लगाया भेदभाव करने का आरोप बॉलिवुड पर अक्सर टेवी सितारों के साथ भेदभाव करने के आरोप लगते रहे हैं हाल ही में कांस में गई हीना खान ने भी बॉलिवुड पर इल्साम लगाया था और बताया था कि कैसे वहां उन्हें इंडियन पवीलियन में एंट्री नहीं मिली वही अब हेलिशा ने इंडस्ट्री में होने वाले डिस्क्रिमिनेशन पर बात की है हेलिशा को कांड फिल्म फेस्टिवल में भेदभाव का सामना करना पड़ा अक्ट्रिस ने इस साल कांस में डेब्यू किया और रेड कार्पिट पर उन्होंने अपना जलवा भी खेरा अक्ट्रिस ने बताया टीवी अक्ट्रिस होने की वज़ह से मुझे कान में नजरंदास किया गया जिसके लिए मुझे बुरा महसूस हुआ हेली शान ने कई TV सीरिल्स में काम किया है और उनका मानना है कि पॉपिलर होने के बाद भी हमें बॉलिवूड आक्टर्स की तरह नहीं समझा जाता हेली ने कहा मैंने कई बार इस तरह की परिशानियों को छेला है लेकिन मैंने कभी इसके बारे में कहा नहीं हम सभी को TV का टैक दिया गया है अगर मैं किसी फिल्म के लिए ओडिशन भी देने जाती हूँ तो लोग मेरा रिजूम दे कर कहते हैं ओ आपने TV सीरिल्स में काम किया है यहाँ पर नहीं हो पाएगा मुझे लगता है कि TV सेल्ब्स को बराबरे मिलने का रास्ता अभी काफी लंबा है वेल आपका क्या कहना है हेली के स्टेटमेंट को सुन बताइए हमें कॉमेंट सेक्षिन में और अल्सो डू लाइक, फॉलो और सब्सक्राइब टेली मसाला on Facebook, Instagram and YouTube